नमस्कार, मैं हूँ करिश्मा बंसल न्यूज की खास पेशकश जनमन में आपका स्वागत है। बंसल न्यूज का काफिला पहुँच चुका है सीधी जिले में। सीधी में चार विधानसभा सीटें हैं, जिनमें दो पर कांग्रेस और दो पर बीजेपी का कब्जा है। दोनों ही मुख्य दल प्रत्याशियों का ऐलान कर चुके हैं, यानी राजनीतिक दल फैसला ले चुके हैं। अब ये जानते हैं कि क्या कहता है सीधी के जन का मन। चलिए तो सीधी के जन का मन आखिर क्या कहता है, आइए आपको सुनाते हैं।
सीधी की तस्वीरों की हम बात करें, राजनीतिक समीकरणों की बात करें तो यहाँ दो पर भारतीय जनता पार्टी है और दो पर कांग्रेस। लेकिन ये वो दो सीट है, चुरहट और दूसरी जो सिहावल की सीट है, यहाँ कांग्रेस अमूमन अपना प्रत्याशी जिताने में कामयाब रही। जिस शख्स ने भारतीय जनता पार्टी के यहाँ परचम लहराया था, वो इस बार चुनाव मैदान में है। मेरे साथ तमाम सारे लोग हैं, भारतीय जनता पार्टी के लोग भी हैं, कांग्रेस के लोग भी हैं, लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि यहाँ एक बड़ा समीकरण देखने को मिलेगा, यानी सपाक्स जो है वो किसका गणित बिगाड़ेगा, किसका गणित बनाएगा, ऐसे तमाम सारे लोग हैं। जी तो सपाक्स के आप प्रत्याशी भी है, आप सामने आइएगा। सपाक्स का बड़ा इस समय जोर चल रहा है इस समय, खासकर सीधी यहाँ, और कहते भी हैं यहाँ तो डीएमटी चलता था, ब्राह्मण मिश्रा और तिवारी की बात चला करती थी, तो सपाक्स का कितना जोर है?
जी जी जी। जी जी। पूरा जोर सपाक्स का है। वर्तमान में आमजन जो है, माननीय सुप्रीम कोर्ट के खिलाफ जाके भारतीय जनता पार्टी ने लोकसभा में जो बिल पास किया, उसमें उसके हिसाब से जनाक्रोश है लोगों में, और भारतीय जनता पार्टी के विरुद्ध और कांग्रेस के विरुद्ध एक जोश है, क्योंकि दोनों ने ही जब जब मौका पाया है तो ऐसा काम किया है जो जन विरोधी रहा है। यह है कि जनता आवाज़ उठा नहीं पाती थी अपने मंच के माध्यम से, और इसकी उपज जो है वो सपाक्स है। सपाक्स को अच्छा समर्थन प्राप्त हो रहा है सीधी जिले में। यह है कि अभी नई पार्टी है, धनहीन है, बलहीन है, तो आम जन से ही प्रत्याशी के रूप में मैं उतरा हूँ सामने, और मुझे पूरा विश्वास है कि जनता जो है बुद्धिजीवी है, समझदार है, वो मेरा साथ देगी।
बिल्कुल, देखिए 2018 के चुनाव बहुत अलग है, यहाँ युवा सबसे ज़्यादा है चुनाव मैदान में, और ये पहले की जैसे चुनाव अब नहीं रहे हैं कि कोई बीजेपी का नेता आएगा, कोई कांग्रेस का या सपाक्स का नेता आएगा, वो अपनी तरफ किसी को झुका लेगा। अब पब्लिक बहुत समझदार हो गई है और अपनी समझदारी से अपने वोट को देते हैं, और चुनाव आयोग भी लगातार ये कह रहा है कि अपने एक एक वोट का आप इस तरीके से इस्तेमाल करिए कि उसका देश के नाम का एक बड़ी परेशानी है। जी, आप कुछ कह रहे हैं?
जी, अभी आपने कहा कि सपाक्स का जनाधार नहीं है। मैं बता दूँ, आज जो युवा संगठित हुए हैं, आप गांव-गांव जाके देखिए, एक भी युवा सपाक्स से बाहर आपको नजर नहीं आएगा। उसकी वजह क्या है? आरक्षण एस सी एस टी एक्ट में हर व्यक्ति पीड़ित है, हर युवा पीड़ित है। जब नहीं, जब चुनाव आता है वो बात अलग है, लेकिन जब आप रोड की बात कर, अभी बीजेपी के प्रवक्ता बोल रहे थे रोड, ठीक है, आप रीवा से सीधी आए होंगे, सीधी से आप सिंगरौली जाइए, आपको रोड की हालत पता चल जाएगी, रोड आपको समझ में आ जाएगा। यहाँ पे हॉस्पिटल देखिए, हॉस्पिटल की सफाई, विकास हुआ है, व्यक्तिगत विकास हुआ है, यहाँ पे मतलब माननीय विधायक जी का विकास हुआ है व्यक्तिगत, उनका महल आप देखिए, पहले के घर देखिए, आज का घर देखिए।
बिल्कुल, चुनाव के दौर में ये होता है कि नेता बड़े-बड़े वादे करते हैं, उन वादों के साथ चुनाव मैदान में आते हैं और ये कहते हैं कि हम विकास करेंगे, लेकिन विकास के नाम पर कई जगह ये भी देखने को मिलता है कि शहर का विकास कम होता है, नेताओं का विकास ज्यादा हो जाता है। क्या सही कह रहे हैं?
सत्य वचन है, सत्य वचन है। मूलभूत सुविधाएँ चाहिए यहाँ सीधी की पब्लिक को, मूलभूत सुविधाएँ क्या है? स्वास्थ्य, शिक्षा और हमारा देख रेख, बस हो गया। उसी से हम
मुद्दा बनाते हैं सड़क सड़क के अलावा दूसरा
आप ये बताइए, आप ये बताइए आखिर विकास कहाँ ठहर जाता है?
देखिए, विकास तो एक सतत प्रक्रिया है, विकास हमेशा होता रहता है, किसी की भी सरकार आए। आज जो चुनावी माहौल चल रहा है, इसमें सबसे बड़ा मुद्दा है आरक्षण और एस सी एस टी एक्ट। इन दोनों दोनों मुद्दों पे संघर्ष कर रही है सपाक्स पार्टी और सपाक्स पार्टी को बहुत समर्थन मिल रहा है।
चलिए, सपाक्स को जैसा आप कह रहे हैं कि सपाक्स को काफी समर्थन, लेकिन मैं आम लोगों से, एक युवा मेरे साथ है, एक एक एक, एक युवा, एक युवा को मुझे लेने दीजिए, एक युवा मेरे साथ है। ये बताइए कि इस बार 2018 के चुनाव में युवा सबसे ज्यादा वोटर होने वाला, आखिर सीधी यहाँ की जो चार विधानसभा की बात करें तो आपको लग रहा है किस तरह से विकास के काम हुए और खासकर रोजगार के कितने अवसर यहाँ मिले?
रोजगार के लिए तो मैं कहूँ तो सिर्फ रोजगार किनका हुआ नेताओं का, चाहे भाजपा के हों या कांग्रेस कांग्रेस के नेताओं। सत्तर साल से अगर बात की जाए आरक्षण की, ठीक है, आप कहते हो हमने इतना विकास किया, इतना विकास कितना किया कि सत्तर साल के बाद भी देश के प्रधानमंत्री को ये कहना पड़े और राष्ट्रीय अध्यक्ष को कि पचास साल तक हम आरक्षण खत्म नहीं करेंगे। और प्रदेश का मुख्यमंत्री कहता है कोई माई का लाल नहीं जो आरक्षण खत्म कर दे। मैं बहन से पूछना चाहूँगा, क्या ये माई की लाल नहीं है? हम तो इन्हीं के लिए लड़ रहे हैं ना कि
मैम, आपका एक सवाल है युवा का।
मैं अभी S T S C act के बारे में ज़्यादा नहीं बोलना चाहूँगी क्योंकि इसके भी हमारे बहुत अच्छे, बिल्कुल नहीं बोलना चाहती क्योंकि अगर इसके लिए अगर नहीं, अगर अगर इसके अगर इसके अगर इसके लिए इसके लिए अगर क्योंकि एक मुद्दों पर ये समाप्त नहीं होता है, चुनावी एक मुद्दों पर ये बातें खत्म नहीं होती है। समय समय पर इसके लिए भी उपयोग कानून बनाए गए, समय समय पर इसके लिए भी, लेकिन कुछ अधूरी जानकारी की वजह से लोग यहाँ तक बात करें। डिबेट डिबेट देने का पूरा पर्याप्त टाइम नहीं मिला। मैं जानती हूँ कि मैं अपनी बातें पूरी नहीं कर पाऊंगी क्योंकि समय थोड़ा सा ही मिलेगा यहाँ पे, लेकिन इसके लिए एक पूरा हमको पचास साल सत्तर साल पीछे जाना पड़ेगा कि वहाँ से शुरुआत कैसे हुई थी। आप इतिहास पे जाइए कि वो शुरुआत कैसे हुई थी और यहाँ पर नहीं नहीं नहीं।
मत जाइए, पंद्रह साल का ही मैं बता दीजिए बस हो गया।
दो मिनट,
पंद्रह
देखिए हम पहले की बिल्कुल आप आप
दो, दो मिनट में ये मैडम से बात करना चाह रहा हूँ कि हम लोगों की कितना गाली देंगे? माई का लाल। माई हमारी क्या है? माई हमारी भगवान है। माई
देखिए एक एक बात तो साफ़ है एक बात तो साफ़ है यहाँ कि ये मुद्दा जो है एस सी बिल का मुद्दा है सीधी में सबसे ज़्यादा देखने को मिल रहा है। कुछ युवा मेरे साथ और है नए युवा है। आप बताइए कितना बदला आपका क्षेत्र में विकास हुआ और इस बार का चुनाव आप कैसा देख रहे हैं?
सर चुनाव सब कुछ अच्छा है पर क्या है कि आजकल जो ये नेता नेपाली है ना तो ये पैसा कमाने का सिर्फ़ व्यवसाय बना ले। ठीक आजकल के जो भी नेता नेपाली हैं तो पैसा कमाने का व्यवसाय बना लिए हैं कि हमें किसी न किसी माध्यम से पैसा कमाना है ठीक ना? इतना बोलते हैं कि मैं पैर ऊँचा रहा हूँ मैं इस पर कदम ऊँचा रहा हूँ तो कहीं पर पैर पैर वो रखते हैं।
कांग्रेस दोनों मेरे साथ है तमाम तरह की बातें चल रही है लेकिन यहाँ चार विधानसभा है और चार विधानसभा के चुनाव में क्या देख रहे हैं आप?
जी। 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 हम कुछ देखने को नहीं पा रहे हैं। दो डंडा पाए थे जब यहाँ पे यहाँ लड़ाई हुई थी। आरक्षण के लिए हम लोग जा रहे थे आरक्षण के लड़ रहे थे।
शांति प्रदर्शन कर रहे थे उस टाइम पे
दो ला दो डंडा पाए थे और शांति प्रदर्शन कर रहे थे हम लोग तब हम लोग पाए थे तब हम लोग लफंग लफंगे हो गए हैं।
लफंगे हो गए हम।
चलिए ये बताइए बात है मेरे साथ मेरे साथ एक सीनियर पत्रकार भी है मैं लगातार अब ये बताइए ब्रजेश जी कि जिस तरह से यहाँ चर्चा चल रही लगातार यहाँ तो ये मान लिया जाए कि सपाक्स का काफी कुछ देखने को मिल रहा है और एस सी बिल की बात अभी जितनी जगह हम जा रहे हैं सबसे ज्यादा आपकी सीधी में हो रही।
नहीं आक्रोश तो है इसमें दो राय नहीं है लेकिन इसको वोट में कितना कन्वर्ट कर पाएँगे ये देखने की बात है।
बिल्कुल क्या लग रहा है? फिर मैं आपसे पुनः वही सवाल कांग्रेस की तरफ से कांग्रेस ने अपने मुद्दे बता दिए भारतीय जनता पार्टी क्या मुद्दे होने वाले और क्या यहाँ सबसे बड़ा मुद्दा सपाक्स है?
भारतीय जनता भारतीय जनता पार्टी के आज कल भी वही मुद्दे थे, भारतीय जनता पार्टी के आज भी वही मुद्दे हैं। विकास जो नैतिक मुद्दे होते हैं, सड़क, बिजली, पानी, और वही दे भी दिया। भारतीय जनता पार्टी वो वो उसकी भी व्यवस्थाएँ हैं भाई साहब, उसकी भी व्यवस्थाएँ हैं।
इनके पास कोई फंड नहीं है कि गाय का व्यवस्था देखा जाए। गाय के व्यवस्था के लिए इनके पास कोई फंड नहीं है, कोई व्यवस्था नहीं है। सुबह से आप गाय के कारण पूरा ट्रैफ़िक जाम रहता है, रातों में रोड में सोती हैं।
आप इतने दिन से सर पत्रकार होंगे आप जब बीजेपी किसी नेता से बात करते होंगे तो अगर सामने वाला अगर कोई बात करने लगे तो तेज तेज बोलने लगते हैं।
ये ठीक कह रहे हैं?
अभी आप अभी आप अभी आप बाकी बाकी के लाइव प्रसारण तो आपने देखे नहीं कि कांग्रेस क्या करती है। आप तो सिर्फ़ इतना ही देख रहे हैं। यहाँ तो व्यक्तिगत मामलों पे भी हस्तक्षेप होते हैं, यहाँ तो हम लोग अभी लिमिट में
अभी दो मिनट दो मिनट। अभी बहुत ज़्यादा विकास की चर्चा की मानी भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं ने। यहाँ विकास की हाल ये है कि सीधी से रीवा की रोड बता रहे हैं, उस रोड की गुणवत्ता को माननीय हाई कोर्ट ने रिजेक्ट किया है। और यहाँ पे दिलीप बिल्डकॉन कंपनी जो माननीय मुख्यमंत्री महोदय की कंपनी मानी जाती है, उसने खनिज का इतना दोहन किया है कि पूरे, पूरा इलाका पत्थरों से खाली हो गया है। क्योंकि ये पथरीला इलाका है, उनने कहीं पत्थर को माइनिंग से लिया नहीं और उसी की रोड बना के, रद्दी रोड बना के सीधी जिलों को दी है। यहाँ का रोजगार कार्यालय उठा के सिंगरौली कर दिया गया, यहाँ का रोजगार, रोजगार, रोजगार कार्यालय यहाँ का सिंगरौली कर दिया गया। इतना ही नहीं, हाँ,
बिल्कुल, कुछ महिलाएँ मेरे साथ है बहुत देर से, क्या कहेंगी, कितना कितना परिवर्तन आया और महिलाओं के लिए सरकार ने?
परिवर्तन जो आया सबके सामने दिख रहा है, बताने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि सबको सब लोग देख रहे हैं। गाँव में भी जाइए, गाँव में देखिए घर घर रोड जा रही है, घर घर आवास बने हुए, घर बने हुए पक्के, घर घर देखिए जो खपड़ैले थे आज छत में घर में रह रहे हैं और महिलाएँ भी इसके लिए बहुत खुश हैं। आप यहाँ इन लोगों से बात करें, जन में जाके गाँव में संपर्क करिए तो उनसे आपको सही जानकारी मिलेगी।
तो बिल्कुल ये सीधी सीधी की जनता है यहाँ, लेकिन यहाँ सीधे तौर पर तमाम तरह के सवाल सामने आते हैं। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि भारतीय जनता पार्टी कांग्रेस के साथ यह तमाम तरह के दल मैदान में है, लेकिन सपाक्स किसकी मुश्किल बढ़ाएगा? सबसे बड़ी बात यह है कि कुछ दावेदार निर्दलीय मैदान में लड़ रहे हैं, वो बीजेपी से भी है, कांग्रेस से भी। तो यहाँ का समीकरण बहुत कुछ अलग होने वाला है। और 2018 के दंगल में किसका होगा मंगल, हमें करना होगा इंतजार।
सपाक्स का होगा मंगल।
लेकिन जरूर ये कहा जा सकता है कि यहाँ की राजनीति अलग है।
जय सपाक्स, जय सपाक्स।
नमस्कार।
तो सीधी जिले में जाना हमने जन का मन क्या कहता है, जनता का मन वहाँ पर। इसी के साथ हमारी इस खास पेशकश में फिलहाल इतना ही। मुझे दीजिए इजाजत, नमस्कार।